Good evening everyone, welcome to the education institute. मैं विनीत जायसवाल आपका educational institute में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। educational institute पाँच साल से अपनी ऑफलाइन क्लासेस प्रोवाइड कर रही है, लेकिन फिर भी हमने ऑब्जर्व किया कि बहुत सारे बच्चे हैं जो कि हमारे यहाँ से Education नहीं ले पाते हैं, जबकि वो चाहते हैं कि वो हमारे यहाँ institute को ज्वाइन करें, बट बहुत सारे ऐसे रीजन हमने फाइंड आउट किए हैं जिससे पता चला कि वो हमारे ऑफलाइन क्लासेस को ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं। और हमने इसमें ऑब्जर्व किया कि जो बच्चे हैं, कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो हमारे यहाँ institute से काफ़ी दूर रहते हैं, जो चाहते तो हैं आना, लेकिन उनके पास ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़, दूसरी बात है उनके पेरेंट्स अलाउ नहीं कर पाते हैं कि वो इतने दूर अकेले आएँ और पढ़ें। और ख़ासकर सबसे ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स जो निकल के आई हमने वो देखा वो गर्ल्स में थी, क्योंकि जो ल-, उनके जो पेरेंट्स हैं वो अलाउ उनको नहीं करते हैं कि वो रात में institute में आएँ पढ़ने और यहाँ से जाएं, या तो फिर उनके लिए ये हो कि पेरेंट्स उनके साथ उनको छ-, छोड़ें फिर यहाँ से उनको रिसीव करें, तो पेरेंट्स के पास इतना टाइम नहीं होता है। तो ये सब देखते हुए हम, मैं और मेरी पूरी educational team ने डिसाइड किया कि अब लोग, हम लोग जो ऑफलाइन क्लासेस को प्रोवाइड कर रहे थे पिछले पाँच सालों से, अब हम लोग इस क्लासेस को ऑफलाइन के जगह ऑनलाइन में ही कन्वर्ट करेंगे। तो इससे हमने ये सोचा कि अब हम लोग जो क्लासेस चलाएंगे वो रेगुलर बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे उनको पूरे 2024 से लेकर के अप टू डेट अब हम लोग अपनी पूरी क्लासेस को ऑनलाइन प्रोवाइड करेंगे। इसके लिए मैं और मेरे educational team ने पूरे दो तीन महीने से काफ़ी मेहनत इस पर किया है, वर्क किया है, और हमने फाइनली जा कर के अब हम लोग ये-, यहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करने के लिए पूरी अपनी फुल-, फुलफिल रिक्वायरमेंट को पूरा कर लिया है। अब हम लोग 15 मार्च से आप लोग के लिए नई बैचेस लेकर के आ रहे हैं, और ये जो 15 मार्च से हम लोग नई बैचेस लेके आ रहे हैं ये क्लास 9 टू 12 के लिए हम लेकर के आ रहे हैं, जिसमें आपको लाइव क्लासेस के जरिए, हम लाइव क्लासेस के जरिए सारी चीज़ें पढ़ाएंगे ज-, और आपको डाउट्स होने पे आप कमेंट सेक्शन में जाकर के ऑन the spot अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। अब बाकी की डिस्कस, अ, जो डिस्कशन है, बाकी इंफॉर्मेशन जो है वो अब हमारे हर्ष सर आपको प्रोवाइड करेंगे।
Good evening to all of you. Myself Harsh Kumar Srivastava. मैं आप सभी लोगों का जो है the educational institute education centre में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं आप सभी लोगों को क्लास नाइन्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक CBSE board and ICSE board की सारे क्लासेस के जो है फिजिक्स सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, जिससे रिलेटेड आपके पास hand written notes in the PDF format, Word format, previous year questions और भी जो चीज़ें बोर्ड पैटर्न से रिलेटेड होंगी वो आप सभी लोगों को educational institute के चैनल के थ्रू मिल जाएंगी, जिससे आप वहां से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आपको विनीत सर ने बताया कि इस educational institute की टीम ने पिछले पाँच साल से ऑफलाइन मोड पर वर्क कर रहा था। जो मेन मोटो था हम लोग को इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आने का, वो उन गरीब तख्तों के बच्चों जो कि कोचिंग संस्थाओं में फीस न दे सकते थे, उनके अंदर पढ़ने की झिझक थी, उनके लिए इस educational team के क्रू मेंबर्स ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आने का फैसला लिया है, जिसके लिए मैं सभी को धन्यवाद कहता हूं। और दूसरी बात कि ऐसे ही नहीं educational institute इस पाँच सालों से जो है काम कर रहा है, उसका रिजल्ट क्लास टेंथ ट्वेल्थ के बच्चों ने दिखाकर यह साबित कर दिया है कि कहीं ना कहीं educational institute के सारे टीचर्स के अंदर कहीं ना कहीं जो है उन सब्जेक्ट से रिलेटेड गुणवत्ता भरी हुई है। इसलिए उन लोगों के मेहनत के फलस्वरूप हम लोगों ने जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आने का काम किया है और जिसके थ्रू आप सभी लोगों को रेगुलर बेसिस पे सब्जेक्ट वाइज वीडियोस अपडेट होंगी। और in the educational institute all the teachers have very good quality of education which can be seen to you from their videos, lecture, via their techniques of education. Thank you. I will give the mic to the Abhishek sir.
Hello student, good evening. My Abhishek, myself Abhishek Pandey. जहाँ तक कि uh, हमारे डायरेक्टर सर और हर सर ने आपको पूरे uh, मतलब कि कैसे क्लासेस चलेंगी और क्या चीज़ है, कहाँ से हम कहाँ से स्टार्ट किए हैं और कहाँ तक पहुँचे हैं और क्या करना चाहते हैं, सब कुछ आपको बता दिए हैं। तो अब हम आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे, बस हम इतना आपको बता रहे हैं कि हम लोग जो भी सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, चाहे वो हम हो चाहे हमारी टीम हो, आपको गारंटी के साथ पढ़ाएंगे कि अगर आपको कहीं भी कुछ भी डाउट आ रही है तो उसकी जिम्मेदारी हम खुद लेंगे, उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आपको आपका डाउट ग्रुप रहेगा, आप डाउट में हम लोग से पूछ सकते हैं, हम डायरेक्ट आपकी रिप्लाई देंगे। और अगर आपको कुछ भी कमी लगती है तो आप हमको यहाँ पे कांटेक्ट नंबर रहेगा, उस पर कॉल करके ये बता सकते हैं कि सर ऐसा है, आपने ये नहीं बताया है, तो हम उसको सुधारने की कोशिश करेंगे या हम आपको बताएंगे कि आप इसको कहाँ बेस्ट से बेस्ट वे से सीख सकते हो। ठीक है। और अब हम रोशन सर को बुलाएंगे जो कि आपको पूरी Introduction देंगे कि क्या है हमारी क्लासेस और कैसे चलेंगी।
चलिए, तो कुछ चीज़ें हमसे भी साझा कर लीजिए। अभिषेक सर, विनीत सर और हर सर से चीज़ें आपने साझा की हैं, तो दो लाइन हमें भी बोलने का मौका दीजिए। और सुनिए, कि हम किस रिस्पेक्ट में बात करना चाहते हैं आपसे। देखिए, किसी भी चीज़ के तीन पहलू होते हैं, what, why and how. What का रेफरेंस आप समझ गए होंगे, थंबनेल देखकर ही समझ गए होंगे कि ये वीडियो किस चीज़ के लिए है। रह गई कि क्यों है, तो क्यों है इसका एक्सप्लेनेशन काफ़ी अच्छे से आपको विनीत सर, हर्ष सर और अभिषेक सर ने दे दिया है कि हम ये वीडियो किस लिए बना रहे हैं। तो अल्टीमेटली आपको ये एक्नॉलेज हो ही गया होगा कि मेन मोटिव है हमारा Education का। तो educational पर्पज ये वीडियो है, लेकिन हम ये Education आपको किस तरीके से प्रोवाइड करेंगे अब हम उसी के बारे में बात करेंगे। हाउ। तो देखिए, हमारे Education प्रोवाइड करने का थ्री फंडामेंटल क्राइटेरिया हैं और वो क्राइटेरिया है quality education, quality education, quality reference and quality checking. Means that three Q. क्या पर्पज है? थ्री क्यू। हम पहले बात करेंगे क्वालिटी Education की कि क्वालिटी Education का मीन्स क्या होता है और क्वालिटी Education हम किस तरीके से आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो क्वालिटी Education का सबसे मेन क्राइटेरिया होता है Education in layman way. Education in layman way और easy way. Next, Education in visual way. Education in visual way. And the next and last one, education in practical way. Education in layman way ये प्रोवाइड करेंगे हमारे क्वालिटी टीचर्स, क्योंकि यहाँ पर जितने भी टीचर अवेलेबल हैं एट लीस्ट वो फोर टू फाइव ईयर का एक्सपीरियंस रखकर ही है यहाँ पर। भले ये प्लेटफॉर्म हमारा फर्स्ट टाइम ऑनलाइन आ रहा है, बट हम पिछले चार से पाँच सालों से ऑफलाइन मोड पे वर्क कर रहे हैं। तो एज पॉसिबल एज इन दिनों में जितना भी चीज़ें लोगों ने सीखा है और उसके थ्रू आपको बेस्ट से बेस्ट देने की पूरी कोशिश करेंगे हम लोग।
Next, education in visualise way या education इन विजुअल वे। देखिए, विजुअलाइजेशन दो तरीके से होता है। एक आप इंस्टीट्यूशन के बेसिस पे कर सकते हैं, मतलब अंतर्मन के आवाज से भी कर सकते हैं विजुअलाइजेशन। दूसरा है कि पढ़ाते टाइम किसी चीज का अगर इमेज फिर भी आपको बनाने में काफी दिक्कत हो रहा है तो उन सब चीजों के लिए हम आपको थ्री डी या एनिमेटेड वीडियो दिखाने की कोशिश करेंगे और इवन उससे भी आगे जाकर आपको थ्री स्ट्रक्चर्स में हम विजुअलाइज कराने की कोशिश करेंगे। Next and last one, education in practical way. हमारा सबसे मेन मोटिव यही है कि जो भी चीजें हम आपको सिखा रहे हैं आप अपने जनरल लाइफ से रिलेट कर पा रहे हैं कि नहीं। अगर आप अपने जनरल लाइफ से रिलेट कर पा रहे हैं किसी भी टाइप की Education, मीन्स that वो Education आपकी प्रैक्टिकली है और इसी Education की आज जरूरत है। ये चीजें हम आपको प्रोवाइड अब कैसे करेंगे, तो इनसे रिलेटेड हमारा जो बैच स्टार्ट हो रहा है वो फिफ्टींथ ऑफ मार्च से बैच स्टार्ट हो रहा है और हमने चार बैचेस स्टार्ट किए हैं क्लास नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ के लिए। सिर्फ हम नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ तक ही स्टक नहीं करेंगे, उससे भी ज़्यादा या उससे भी डाउन हम इंट्रिकेट करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल में उसका इंफॉर्मेशन हम नहीं, थोड़े देर में विनीत सर आपको देंगे। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कि उन बैचेस का नाम क्या है, ताकि आपको ये आसानी से यूट्यूब पे मिल सके। तो हम एक बार उनके नाम की बात कर लेते हैं। क्लास नाइन्थ के लिए है हमारा अनंत बैच, सॉरी स्पेलिंग में गलती हो गई, अनंत बैच। नेक्स्ट टेंथ के लिए हमारा ऋषि बैच, एलेवेंथ के लिए हम ला रहे हैं Drishya batch, and the last one for class twelfth that is Darpan batch. ये बैचेस फिफ्टींथ ऑफ मार्च 2024 से यूट्यूब पर आपको अवेलेबल हो जाएंगे। लेकिन क्लास नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ पे तो मोस्टली आपको बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी पहले से ही अवेलेबल हैं, लेकिन हमारे सामने जो समस्या आ रही है उनसे भी थोड़े नीचे के क्लासेस में, जैसे क्लास सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ, तो इसके रिगार्ड में भी हमने वर्क करना शुरू कर दिया है और उसके रिगार्ड में बाकी का इंफॉर्मेशन देने के लिए हम एक बार आमंत्रित करना चाहेंगे अपने core founder member Vineet Jaiswal sir का।
One second, good evening everyone.
जैसा कि सर, सर ने आपको बताया कि हमने class nine, tenth, eleven and twelve इनके लिए हम बैचेस फिफ्टीन ऑफ मार्च से ला रहे हैं, लेकिन हमने क्लास सिक्स, सेवन एंड एट इसके लिए क्लास सिक्स, सेवन एंड एट इसके लिए हमने जो प्लान किया है सिक्स, सेवन एंड एट ये इसके लिए भी हम न्यू बैचेस लाएँगे, लेकिन ये हम जो लाएँगे वो वन अप्रैल से लाएँगे। वन अप्रैल से हम लोग क्लास सिक्स, सेवन, एट को भी मैथ, साइंस सभी सब्जेक्ट्स की ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करेंगे। और यहाँ पे जितने भी हमारी बैचेस चलेंगी उन सभी के लिए हम नोट्स आपको प्रोवाइड करेंगे, आपके लिए डाउट सेशंस होगा। यहाँ पे जो भी नोट्स आएगा वो हमारे वेबसाइट से आपको अवेलेबल मिल जाएगा। आपके, आपको जो डाउट्स होगा आप कमेंट सेक्शंस में और लाइव क्लासेस में पूछ सकते हो। इसके बाद भी हम डाउट सेशन अलग से रखेंगे आप लोगों के लिए। उसके साथ साथ हम यहाँ पे जितनी भी, जितने भी गाइडलाइंस है सीबीएसई के थ्रू जो कि नाइन्थ टू ट्वेल्थ के लिए आएँगे, वो सारी अपडेट्स आपको इस चैनल पे मिलते जाएँगे। अब यहाँ पे जो है अब हम अपनी टीम को इनवाइट करेंगे और उससे पहले हम श्रेया मैम को इनवाइट करेंगे जो आपको कुछ और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे।
Thank you so much sir. Myself Shreya Mishra from the educational institute. जैसा कि आपको हमारे डायरेक्टर सर, हर्ष सर, रोशन सर और अभिषेक सर ने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है कि हम क्यों और किस लिए इस, आ, आ, इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं। हम लोग पढ़ने के लिए और Education देने के लिए इस मूड से हम इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं और आई होप आप लोग हम, हम भी आपसे कुछ सीखेंगे और आप भी हमसे कुछ ना कुछ पाएँगे। आई होप बहुत कुछ पा जाएँगे। ठीक है, हम आपको बताना चाहेंगे कि इससे ऑनलाइन मोड में जो बच्चे होते हैं काफ़ी बहुत ज़्यादा बोर होते हैं और इसकी वजह से बच्चे क्या करते हैं, ऑनलाइन क्लासेस अटेंड नहीं करना चाहते हैं। जैसे कोविड के टाइम बहुत सारा ऐसा सिनेरियो हुआ था कि बहुत सारे बच्चे ऑनलाइन मोड में आए थे, बहुत सारे बच्चों ने पढ़ाई नहीं की, एग्ज़ाम्स अच्छे नहीं गए, मार्क्स अच्छा नहीं आया, Education अच्छी नहीं मिली। तो ये सब क्या रीज़न है कि हमारे Education पे इफ़ेक्ट डालता है और उसका एक ही रीज़न है कि जो हम लोग ऑनलाइन क्लास को अट्रैक्टिव नहीं बना पाते हैं। हमारे जो टीम है उनसे यही कोशिश रहेगी कि आपको ऑफलाइन ऑनलाइन मोड में भी ऑफलाइन जैसी फील दे पाएँ, ताकि आप जो भी Education आपको मिल रही है वो अच्छे ढंग से आप ले पाएँ। मेरे एंड से इतना ही था, बाकी मैं अपने पूरे सारी टीम को इनवाइट करना चाहूँगी।
आ, सभी, मेंबर्स educational institute के प्लीज़ वेलकम है आप लोग का यहाँ।
Thank you sir.
इसी के साथ हम ये वीडियोस को एंड करते हैं। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए, वॉच करने के लिए, अपना कीमती टाइम हमें देने के लिए।
इस वीडियो का अंत मेरे रोशन सर के द्वारा एक स्टेटमेंट के द्वारा किया जाएगा, जिसको आप सुनकर आपको अच्छा लगेगा।
क्या सर स्टेटमेंट क्या दें? मोटिवेशन के लिए एक लाइन बोल सकते हैं, खींचो ना कमान को ना तलवार निकालो, अगर तोप मुकाबिल बनना है तो पढ़ने के लिए किताब निकालो। Means that education is the ultimate power of your journey as well destination. Thank you, have a nice day.
Thank you all of you.
Three, two, one.